नमस्कार दोस्तों कृष्णा क्रेशी यंत्र यूटूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है खेतों में फसल बोने के बाद खपतवार केसे हटा है जेविक तरीके से खेती किस परकार करें किस परकार जो रासायनिक का छिटका कम करके जेविक खेती की और अग्रसर केसे हो इसके लिए हमने बाइक पर ही एक एसा जुगार बनाया जिसकी साइदा से मात्र सो से पचास रुपे के तेल में आप आसानी से खपतवार हटा सकते हो क्योंकि इस चैनल पर तरह तरह के मशीनों के वीडियो मिलने वाले हैं तो बीना समय गवाई देखते हैं ये वीडियो दोस्तूं हम सुझगी मेक्स हंड्रेट गाड़ी पर खेत में आ चुके हैं यंद्र के साथ इसमें आप देख सकते हैं किस परकार बिल्कुल साथ साथ खेतों में खपतवार हट रहा है ये बाईक पर सिस्टम फोल्डिंग बनता है जब चाहो जब आप बाईक को चेंज कर सकते हो बाईक को वापस बाईक बना सकते हो चला सकते हो जब खेतों में खपत्वार हटाने का समय आए तब आप ये सेट इस पर बाइक पर कर लो और वापस अपना सेट खोल के बाइक को वापस चला सकते हैं इसका इतना शांदार जो अच्छा आपके सामने हकीकत जो दिख रहे है रिजल्ट मात्र सो रुपिया या पचास रुपिय के पेंट्रोल में एक बिखे का खपत्वार आसानिस हटाय जा चकता है इसके अंदर नाइन टाइल लगा हुआ है एक पोदे से दूसरे पोदे की डिफ्रेंस में तीन टाइल चलता है जिससे हल या टाइल के अंदर खपत्वार या अन्य थेली प्लास्टिक या कोई भी जो खपत्वार होता है वह नी फच्टा है इसी कारण से हमने एक पोदे से दूसरे पोदे की दूरी में तीन टाइल लगाया है इसमें टाप्रिंग दिया हुआ है जो आसानी से खफतवार को हटाया जा सकता है दोस्तों आने वाली समय में हमें जेविक खेती करनी है खेतों में शिलकाव बिल्कुल कम करना है क्योंकि शिलकाव करने से जमीन बंजर होती जारी और पेदावार में हर साल 10% कमी होती जारी इसका आप देख सकते हैं बिल्कुल साइलेंट चलता है कोई इसमें बिल्कुल बेलेंस में बनाया हुआ है हमने दोस्तों आप घर पेटे ओनलाइन भी यंद्र मंगवा सकते हैं इसकिन पर दियोए नमबर पर तुरंत ही करे कॉल और जो खास करके ज्यान रखे आप जो वीडियो देख रहे हैं उसका स्किन सोट लेके हमें तुरं अगर किसान भाई के पास खेट में जमिन टाइट है तो उसके लिए हम अलग से यंत्र निशी के देते हैं कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताए चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइश को ना न बुलें मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जय जवा जए किसान